जमस्कार में रीमा प्रसाद इस वक्त की सबसे बड़ी खबर लोक सबाचुनाव का घमासान अब और भी ज़ादा तेज हो चुका है दूसरे फेस के मदान से पहले 36 गड़ के डेपोटी सीएम विजैश शर्मा से न्यू सेट इंडिया से स्क्लिसी बातशीत की हैं उसमें जिन्होंने कॉंग्रेस 136 गड़ कोर्व सीएम भुपेश बगेल पर जमका नशाना साथ है मैं राइपूर की सडको पर निकली हूँ राइपूर का चुनावी में जास जानने डेपीटी सीम विजैश शर्मा हमें मिले तो हमने कहा कि इतने फायर प्रेंट नेता को हम इंटेव्यू घर बैट करतो नहीं करेंगे विजैजी आपका ऐसी चवी आपकी है बाइक की सवा और एक बाइक मेरी सब्सक्राइब तो चले सर फूजे शरू करते हैं बातशी चटिस गड़ के डेपीटी सीम और सूबे के ग्रिमंत्री विजैश शर्मा जी के साथ में मैं आपसे इसलिए बातचीत करना चाहती थी क्योंकि 36 गड़ के सभी लोग कम बोलते हैं लेकिन आप हैं जो बड़ा फाइब्रेंड होके सारी चीजों को बोलते हैं हिंदुत का फाइदा उठाना या हिंदुत के लिए ही जीना मरना हिंदुत तनमन हिंदु जीवन रगरग हिंदु मेरा परजय हिंदुत से कोई भाज राजस्थान उत्तरपतेशन से अनेक राज्यों में भाजपा की सरकारें बरखास्त कर दी गई थी 6 महीने में चुना हुआ कहीं दुवारा भाजपा आई नहीं लेकिन आपको जेल जाने का कई फाइदा तो नहीं मिला तो आपको सूबे का ग्री मंत्री बनाया गया और सू चरीके की चवी है और लोग बड़ा सुनते हैं आपकी भीड में देखती हूं कि काफी बीड रहती अभी आपके कार्याले पर काफी लोग आ रहे थे राम की भक्ति आप कैसे करते हैं कैसे देखते हैं ननिहाल में भगवान राम के प्रतित हां कोई दिन चर्या है Pooja पार क विशेस महत्वकाविसेय है। भगवान राम को भाचा मानते हैं। कोई मतलब बहुत विशेस अलग से अनुस्थान की प्रक्रिया भी नहीं होती है अलंके कुछ पार्ट कुछ पूजा वो एक अलग भी सह है लेकिन यहां रग रग में कंड कंड में प्राम बसते हैं अब यहां तक बताना चाहूंगा अभी नक्सल ऑपरेशन एक हुआ मैं इसी पर आने वाली थी कि नक्सलियों को लेकर बड़ा एक ऑपरेशन किया गया आपको सफलता मिली ग्रिह मंत्री रहते हुए बड़ी सफलता है लेकिन कॉंग्रेस क्यों कह रही है डाउट क्यों है कॉंग्रेस को कि आप लोग फर्जी एंकाउंटर कर रहे हैं ठीक चुनावों से पहले वोट बटोरने के लिए बगसर्व मुझे एक बात बताएं भूपेश बगेल जी इस सूबे के मुख्यमंत्री रहे हैं उनको क्या ऐसा करना चाहिए उन्होंने कहा कि जो 29 लोग नक्सली मारे गए हैं वो फर्जी एंकाउंटर था नक्सलियों ने खुद परचा जारी करके प्रस्टूट जारी करके यह कहा है कि हमारे 29 साथी शहीद हुए जब नक्सली स्विकार कर रहे हैं कि नक्सली मारे गए वो तो वो कह रहे हैं आप लोग इतना डाल देते हैं उन नक्सलियों ने जब स्वेम स्विक आ रहा है कि उन्तीस मारे गए तो यह कैसे कह रहे हैं वर्जी एंकाउंटर हुआ है लोगों में भ्रम फैलाने के लिए फिर से वह अर्बन नक्सलिजम को हवा देने के लिए फिर से नक्सल प्रभावी चेत्र जो पूरा बस्तर है संकू श्राग वंपरतrie जर्लेने के लिए का ता स्भाव यहां पर कियर को हुदाब में करना चाहता हूं कि अपने सेना में अपने देश के पूरे देश में एक नकसल है जो बड़ी समस्या है जिसका निवारण किसी के पास आज तक ठोस हुआ नहीं आप ग्रीम मंत्री बने अमिश्या जी से डिरेक्ट आपकी बातचीत जब होती होगी नकसलवाद को लेकर बीजेपी की क्या रणनीति है खतम होगा तो कैसे होगा नकसलवाद में जितने लोग सक्रेता से अभी काम कर रहे हैं उनमें 95 प्रतिशत से अधिक लोग मजबूरी में हैं जिनको बंदू के दम पर ला करके साथ लिया गया बाद में उनके साथ हाथ से कोई प्रकरण हुए तो पुलिस में केस पंजी बद है वो चाहते हैं कि इन स इस बात का निर्णय करें कि मुख्यधारा में कैसे आ सकते हैं मुख्यधारा में आने में उनको क्या दिक्कत है वहर हाल में मुख्यधारा में पहुंचे आना चाहते हैं 95 प्रतिशत से अधिक आना चाहते हैं लिकिन किसी कारण से वो रोग जाते हैं डर के मारे उनको बंद अब वो नहीं आ पा रहा है, पुलिस के पास वो नहीं आ पा रहा है, वहाँ यह दोनों ही इस सितिया में फसे हुए हैं, इसलिए अच्छे पुनरवास नीती की जुरुत है, जिस पर काम चल रहा है, जल्द ही वो सामने आई. आपके करीबी ने मुझे बताया कि आप गरी मंत्री बनने के बाद उस बैरेक में भी गए जहां पर आपको रहना पड़ा था, क्या महसूस हुआ कि जबरदस्ती मुझे यहां डाला गया और आज मैं गरी मंत्री बना हूँ, मुझे वो पावर मिली है, तो मैं कैसे इन सब मुझे सब कि गविए बनने की तौ यहां पर जो बज़एक थे, उन्हीं काविसेर था सब शुनिकूक्या विलएक आप बार बार कहते रहे, क्योंकि आप कहते हैं कि आप कहते हैं विन्हीं की वरणीति थी तौनीके द्वारा प्लां किया रहा था, देखे मुखिया के ऊप पर तो बात आती ही हैं तो भूपेश बगेल मुख्या थे और हमारे यहां बेदाया कि यहां से कबरधास जाकर के लड़े ते मुहम्मद अग्पर होते हैं और बार वही किया भरजी है फाई यार लोगों को डाराना धंकाना सब कुछ यही करते रहें तो मेरे साथ भी वह हु समय का उप्योग आपने किया नेताजी बाइक पर चलते रहते हैं हमें उतनी आदत नहीं है इसलिए हमारी बाइक बीच बीच में रुख जाती है मैं अधा से अधिक शत्तिसगड बाइक से घूमा है अच्छा आप कितना घूमे है आदे से अदिकार बात कर रहे हैं बाइक रेगुलर ही है, रेगुलर ही है, जारा गाडी में अच्छा लगता है या बाइक पर? बाइक पर, अपने लोग मिलते जुलते रहते हैं ना? यह होता है, लेकिन सर थोड़ा रुका जाए सर, कुछ खाया पिया जाए, यह देखिए, उठ जगा, तो हम लोग रुके हैं ताकि कुछ पी पाएं कुछ खा पाएं और बाचीत का सिसल आगे ले जाएं क्यूंकि विजय शर्मा के बारे में सब जानना चाहते हैं कैसे नेता जो हिंदुत से अपनी चीजों को शुरू करते हैं और बढ़ एक ही बार में पहली बार में उनको ग्रिमंति तक बना दिया जाता है यहां पर चलिए बैठे सर बैठिये क्या अब वो दौर आ गया है जब हम देख रहे हैं कि मादवी लता या कुछ और नेता जो हिंदुत के सहारे आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं क्या कॉंग्रेस ही कहते हैं आप इसी को इस्तमाल करते हैं और आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं यही अब राजनीती में रह गया है क्या मुझे आप एक बात मैं पुछ से भी बोला आप से हैं जिस समय बाबरी मस्जिद के धाचे का धुन्स हुआ था उत्तरपदेश राज्थान मत्प्रदेश यसी बड़ी सरकारे खतम हुए चार मैं चुना हुआ था कहीं भा कि लोक्त अंत्रमा कोना चाहिए भाजपा ने जनसंग जो हमारा पूर्ण था उसको जनता पार्टी में विलीन कर दिया था इसलिए क्योंकि देश में अच्छी दोश्टा करें उनी चाहिए पार्टियां गई सरकारे कितनी नियोशावर हैं इस मसले पर भाजपा अडिग ह कि भारती अमान मिंदों का सर्मान होना चाहिए भाजपा की बिल्कुल प्रतिबदता है इसमें से पर कोई संच्छे नहीं चीज मुझे भी कोई बता रहा था कि आप आज भी जमीन पर बैठते हैं और अगर कोई अपना मिल जाए तो जमीन पर बैठकर ही बाचीत होते हैं वो जुड़ाव महसूस होता है जमीन पर बैठना उन लोगों के साथ में रहना जैसे रहे हैं वैसा रहना से बदलने क्या हुशता है लोगों में लोग सोचते है अच्छा आप विजेश्चर्मा डिप्टी सीम हो गए लाव लशकर आ गए या फिर अभी भी विजेश्चर सबसे बिचान हुभा है तो आम ने देखा कि की अहारी प्रदेफ सोचते लिया गया इनको बनाया गया है इतना ही मामला है घूत्तों विजेश्चर्मा अमारे साथ थे हम इ drift कर रहे हैं और जो मैं अब तक समझपाई वो यही कि डिप्ती सीम आज भी लोगों तक अपनी connectivity बनाने की कोशिश करते हैं बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें समय दिया लोगों आपने हमें दिया आपने हमें समय दोल दिया आपने आपने हमें 25 बहुत बहुत टॉसो मेंदों इन घुक्पकलन की की कीपशक्ष करते हैं झाल झाल